अम्बानी परिवार देश का सबसे अमीर परिवार और अम्बानी परिवार इस वक्त काफी खुशिया मना रहा है 2018 में उनकी खुशिया भी डबल होने जा रही है क्योंकि मुकेश अम्बानी की बेटी ईशा और बेटे आकाश दोनों की शादी तै हो गई है बात करें आकाश की तो आकाश की शादी बस कुछी दिन बाकी है उनकी शादी में श्लोका और आकाश की शादी में मुकेश अम्बानी अपनी बहु श्लोका और राकाश को देने वाले है कार जो की गोल्ड की बनाई हुई है चम चमाती हुई गोल्ड कार और जो बेश कीमतिकार भारत से नहीं बलकि दुबई से मंगाई गई है जी हाँ, दुबई में मुकेश अमबानी ने ओर्डर दिया है अपनी बहु श्लोका के लिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ पुरानी पिक्चर्स हैं उनके, मुकेश अमबानी इस तरी की कार अपनी बहु के लिए बनवाई है उन्होंने और अभी थोड़ा सा वक्त है पर यह कार भारत में आने वाली है, उसी के साथ मैं आपको बिता दूँ कि आपको लग रहा होगा कि यह कार कितने की है भई, आकाश और श्लोका की शादी हाई प्रोफाइल शादी माने जा रहा है साल की तो भई अगर शादी हाई प्रोफाइल होगी तो गिफ्ट भी बेशकीमती होना चाहिए ऐसे में मुकेश अमबानी ने आपने अभी तक सुना होगा कि सोने की अंगूठी आई है मार्केट में सोने की ड्रेस तक आगी है ऐसे में आकाश के लिए और श्लोका के लिए मुकेश अमबानी ने कुछ हट के सोचा है कि क्यों ना अपनी बहु को कार गिफ्ट दे दी जाए कार भी ऐसी वैसी नहीं बलकि सोने की चमचमाती हुई कार और उसकी कीमत जानकर आप हैरान रहे जाएंगे उसकी कीमत बताई चारे ही है 10 लाख डॉलर यानि कि हमारी बहारती करनसी के साब से देखा जाए तो 6.7 करोड रुपए अपने आप में ये बड़ी रकम है पर मुकेश अमबानी के लिए कोई बड़ी रकम नहीं है क्योंकि उन्होंने तो सिर्फ कार इतने की अभी ली है शादी का जो खर्चा आने वाला है वो तो हमारी सोच से भी परे है ऐसे में मुकेश अमबानी काफी ज्यादा एक्साइटेड है और हर चीज वो कुछ अलग और डिफरिंट तरीके से करना चाहते हैं अपने बेटे की शादी के लिए और ये शादी जिस तरीके से हाई प्रोफाइल मानी जा रही है उसी तरीके का ये गिफ्ट भी बहुत ही ज्यादा चर्चा का विशे है हाला कि अभी तक भारत आया नहीं है आने से पहले ही चर्चाओं में बन गया है उनके जो मुकेश मबानी है उनके करमच्वारी जो एनके घर में काम करने वाले करमच्वारी के अकॉर्डिंग बताया गया है कि 20 जून तक ये कार ये बेश कीमतिकार भारत पहुँच तो देखते हैं कि ये कार जो भारत आती है तो कितनी रफ़तार पकड़ती है और कितनी चर्चाओं का विशे बनती है धर्मिंद्र रियादव के साथ दव्याविचवर या अम्पीनियोज